indore में विधानसभा निर्वाचन दो हज़ार अठारह के अंतर्गत मतगणना को लेकर एक ट्रेनिंग कार्यक्रम आयोजित किया गया। इसी को लेकर एक शिविर का आयोजन indore के देवी अहिल्या विश्वविद्यालय खंडवा रोड स्थित ऑडिटोरियम में किया गया। देखिए ये रिपोर्ट। madhya pradesh विधानसभा चुनाव को लेकर अट्ठाईस नवंबर को पूरे प्रदेश में मतदान हो गया है। वहीं अब आगामी ग्यारह दिसंबर को मतगणना की जाएगी। इसी कड़ी में ऑडिटोरियम में सेमिनार के माध्यम से प्रशिक्षण दिया गया। इस प्रशिक्षण शिविर में सभी विभागों के कर्मचारी और अधिकारी मौजूद थे, जहां इन अधिकारी और कर्मचारियों को समझाइश दी गई कि किस तरह से मतगणना करना है। वहीं मतगणना के समय कई तरह की परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है, उनसे रूबरू होने के गुर सिखाए गए हैं।
सुपरवाइजर और दो काउंटिंग असिस्टेंट। डाक मतपत्र के काउंटिंग के लिए जो काउंटिंग सुपरवाइजर और काउंटिंग असिस्टेंट होंगे, इनके लिए आयोग के नाम के हिसाब से सभी को राजपत्रित होना जरूरी है। तो जो राजपत्रित अधिकारी हैं उन्हीं की ड्यूटी उसमें लगाई जाएगी डाक मतपत्र की काउंटिंग के लिए। बाकी जो ई वी एम से जो काउंटिंग करेंगे उसमें काउंटिंग सुपरवाइजर ये ऑलमोस्ट राजपत्रित रहेंगे और उनके साथ में काउंटिंग असिस्टेंट और माइक्रो ऑब्जर्वर होंगे। इनके अलावा दो माइक्रो ऑब्जर्वर एडिशनल होंगे उस रूम में, उस काउंटिंग हॉल में दो अतिरिक्त माइक्रो ऑब्जर्वर होंगे।
इस सेमिनार में प्रशिक्षण के दौरान electronic voting machine, V V PAT machine से मतगणना, डाक मतपत्र की गणना और इससे जुड़े प्रारूप आदि के संबंध में विस्तार से जानकारी दी। इसके साथ ही अधिकारियों को कंट्रोल यूनिट की गणना तथा वी वी पैट की पर्ची की गणना को लेकर भी जानकारी दी।
आज की जो ट्रेनिंग है वो काउंटिंग को लेकर के है। मतगणना में जो मतगणना के कर्मचारी लगते हैं उनके बारे में ट्रेनिंग दी जा रही है कि कैसे करना है ट्रेनिंग। पहले सी यू की करना है, बाद में वी वी पैट की करना है। लगभग हर तरह के मिलाकर के लगभग एक हज़ार लोगों की वो मतगणना में रहेगी आवश्यकता, जिनमें से एक टेबल पर दो लोग रहेंगे, एक माइक्रो ऑब्जर्वर रहेगा और इस तरह से तीन व्यक्ति प्रति टेबल रहते हैं। पोस्टल बैलेट के लिए अलग से टेबल रहती है, उनमें जो है अलग गज़टेड ऑफिसर्स रहते हैं और लाइन ऑफिसर्स रहते हैं, मशीनें ला करके टेबल पे रखने के लिए क्लास फोर एम्प्लाई रहते हैं। फिर बाद में मतगणना के बाद सीलिंग के लिए स्टाफ की आवश्यकता होती है। इस प्रकार मिला करके लगभग एक हज़ार लोगों को ट्रेनिंग दी जा रही है और अभी जो है यहाँ पे लगभग आठ सौ लोग आए हैं, इनको ट्रेनिंग दे रहे हैं। ये अधिकारी हैं, इनको ट्रेनिंग देंगे। उसके बाद अलग अलग चरणों में अलग अलग ट्रेनिंग दी जाएगी।
कुल मिलाकर ग्यारह दिसंबर प्रदेश का एक ऐतिहासिक दिन होगा, जब जनादेश से प्रदेशवासियों को प्रदेश में एक नई सरकार मिलेगी। बहरहाल मतगणना को लेकर प्रशिक्षण दिया गया ताकि भूल रहित मतगणना को सुनिश्चित किया जा सके। Bureau report, M P news, Indore.